नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पे। आज दिन भर की बड़ी खबरें और सभी मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जहां पर आप तक इस वीडियो के माध्यम से हर बड़ी खबर को पहुंचाएंगे। वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ चलने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को जरूर दबाइएगा। और मानते हैं 24 के आम चुनाव में इंडिया गठबंधन जीत सकता है तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा बी सपोर्ट इंडिया। congress पार्टी के 138वें स्थापना दिवस के मौके पर नागपुर में हुई है महारैली। जी हां दोस्तों, राहुल_गाँधी गरजे हैं। नागपुर रैली में राहुल_गाँधी का बीजेपी आरएसएस पर बड़ा पलटवार। जी हां दोस्तों, देश को गुलामी के दौर में ले जाना चाहती है बीजेपी। नागपुर रैली में राहुल_गाँधी गरजे हैं और सीधे तौर पर बीजेपी आरएसएस को घेरा है। आरएसएस के गढ़ में हुई इस महारैली में congress की ओर से राहुल_गाँधी ने मोर्चा संभाल लिया। राहुल_गाँधी बोले, देश में दो विचारधारा की लड़ाई चल रही है, यहाँ पे हमें उन विचारधाराओं से आगे निकलना है। congress पार्टी ने अपने स्थापना दिवस के मौके पर नागपुर में रैली का आयोजन किया। नागपुर रैली में सीधे तौर पर आरएसएस बीजेपी को चुनौती दी गई। इस रैली में बोलते हुए राहुल_गाँधी ने बीजेपी मोदी सरकार पर जमकर प्रहार किया। रैली में उन्होंने कहा कि देश में इस समय नफरत का माहौल बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इस बार सिर्फ सत्ता के लिए लड़ाई नहीं है, बल्कि यहाँ पर विचारधाराओं की लड़ाई भी है। सारी संस्थाओं पर संघ का कब्जा है। नागपुर रैली में राहुल ने आरएसएस को निशाने पर लिया। दोस्तों, राहुल_गाँधी यहीं नहीं रुके। राहुल_गाँधी ने कहा कि एक तरफ युवाओं पर आक्रमण किया जा रहा है और दूसरी तरफ हिंदुस्तान के 2 से 3 अरबपतियों को पूरा देश का धन दिया जा रहा है। 1.5 लाख युवाओं को हिंदुस्तान की सेना और वायुसेना के लिए चुना गया था। मोदी सरकार ने अग्निवीर योजना लागू की और इन युवाओं को आर्मी और वायुसेना में नहीं आने दिया। राहुल_गाँधी जोरदार तरीके से गरजे हैं। दोस्तों, अगर आप भी राहुल_गाँधी की बातों से सहमत हैं तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा वीडियो को। इसी के साथ अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। congress के वरिष्ठ नेता सैम पित्रोदा ने यहां पे गहरी चिंता जाहिर की है ईवीएम मशीन को लेकर। सैम पित्रोदा बोले हैं, लोकसभा चुनाव में भाजपा 400 सीटें जीत सकती है अगर यहां पे ईवीएम रोकी नहीं गई तो। congress के वरिष्ठ नेता ने ईवीएम को लेकर चिंता जाहिर करते हुए कहा कि अगर ईवीएम से जुड़े मुद्दों को नहीं सुलझाया गया तो लोकसभा चुनाव 2024 में भाजपा 400 से ज्यादा सीटें जीत सकती है। एक इंटरव्यू में सैम पित्रोदा ने कहा कि 2024 का लोकसभा चुनाव भारत की किस्मत का फैसला करने वाला है।
बता दें कि विपक्ष के कई नेता ईवीएम में गड़बड़ी को लेकर आशंका ज़ाहिर कर चुके हैं। हालाँकि चुनाव आयोग इन आरोपों को खारिज कर रहा है। स्पष्ट है, चुनाव आयोग की क्या बीजेपी से मिली भगत है, ये सवाल भी उठ रहे हैं दोस्तों। आपको बताते चलें, कांग्रेस और कई अन्य विपक्षी दलों के नेता यह मांग कर रहे हैं कि ईवीएम से पड़ने वाले सौ फ़ीसदी वोटों में वीवीपैट की व्यवस्था की जाए। यही नहीं, वीवीपैट की इन पर्चियों को बॉक्स में न रखा जाए, बल्कि मतदाताओं को दिया जाए। यहाँ पे ये बड़ी अपडेट निकल के आई है दोस्तों, अगर ईवीएम नहीं हटी, बैलेट पेपर नहीं वापस आए, चुनाव नहीं हुआ बैलेट पेपर से तो बड़ा घोटाला हो सकता है। कांग्रेस नेता ने यह दावा किया है। इसी के साथ अगली खबर आ रही है, जहाँ पर प्रियंका गांधी की मुश्किलें बढ़ती हुई देखी जा सकती हैं, क्योंकि कृषि भूमि डील मामले में ईडी ने चार्जशीट में प्रियंका गांधी का नाम शामिल किया है। दोस्तों, लोकसभा चुनाव को लेकर देश में जारी सरगर्मियों के बीच कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी की मुश्किलें बढ़ गई हैं। ईडी ने हरियाणा के फरीदाबाद में कृषि भूमि की खरीद और बिक्री से जुड़े एक मामले में प्रियंका गांधी का नाम अपनी चार्जशीट में शामिल किया है। चुनाव से पहले ऐसी साजिशें होती हैं, प्रियंका गांधी का नाम चार्जशीट में आने पर बोली है कांग्रेस पार्टी। हिमाचल के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू, कर्नाटक के डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार। वहीं दोस्तों, पार्टी के मीडिया सेल के चेयरमैन पवन खेड़ा ने कहा कि इसमें कोई दम नहीं है, यह सिर्फ और सिर्फ भाजपा की साजिश है। ऐसा अक्सर चुनाव से पहले देखा गया है और बीजेपी वाले इसमें माहिर भी हैं। दोस्तों, 24 का चुनाव नज़दीक है और विपक्षी नेताओं को डराया धमकाया जाए जिससे कि वह चुनाव प्रचार न कर पाएं और ईडी सीबीआई में ही उलझे रहें, इसीलिए लगता है इस प्रकार की कार्रवाइयां की जा रही हैं। कांग्रेस पार्टी ने जोरदार हमला बोला है बीजेपी और ईडी पर। एक और खबर निकल के आ रही है दोस्तों, अनुच्छेद 370, जम्मू कश्मीर के अनुच्छेद 370 पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ अब दायर होगी समीक्षा याचिका, सीपीआईएम के नेता ने ऐलान किया है। दोस्तों, अभी तक अनुच्छेद 370 को रद्द किए जाने के केंद्र सरकार के फैसले को मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली संविधान पीठ ने सही ठहराया था और अब 370 को रद्द करने के केंद्र को फैसले को चुनौती देने वाली सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पे जो आदेश आया था उससे कई लोगों को निराशा हाथ लगी और काफ़ी लोगों ने दोस्तों यहाँ पे प्रदर्शन भी किए। वहीं दोस्तों, अब खबर निकल के आई कि आर्टिकल 370 पर सुप्रीम कोर्ट ने जो आदेश दिया था हाल ही में, उसको लेकर समीक्षा याचिका दायर की जाएगी। इसी के साथ एक और अपडेट आ रही है बिहार से। जेडीयू पार्टी को लेकर अपडेट है, जेडीयू एकजुट है और रहेगी पार्टी में टूट की खबरों पर बोले हैं ललन सिंह।
लल्लन सिंह छोड़ेंगे अध्यक्ष पद, खुद रहेंगे सीएम नीतीश कुमार। यहाँ पे अध्यक्ष नाम का प्रस्ताव पारित हो गया, तैयार है प्लान। दोस्तों, जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से लल्लन सिंह का जाना लगभग तय हो चुका है। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार लल्लन सिंह जेडीयू अध्यक्ष पद से इस्तीफा देंगे। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार खुद अब पार्टी की कमान संभालेंगे। दोस्तों, जानकारी के लिए बताते चलें, बिहार में बीते दिन एक कैबिनेट मंत्री और 11 जेडीयू विधायकों ने गुप्त मीटिंग की थी, जिसकी सूचना मुख्यमंत्री कार्यालय को लगी और सीएम नीतीश कुमार तक ये जानकारी पहुंची, जिसके बाद दोस्तों लगातार एक्शन मोड में दिख रहे हैं बिहार के सीएम नीतीश कुमार। इसी के साथ एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है दोस्तों, पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक का एक बार फिर से चौंकाने वाला बयान। जी हां, सत्यपाल मलिक ने एक बार फिर से केंद्र सरकार और खासतौर पर प्रधानमंत्री मोदी को घेरा है। सत्यपाल मलिक बोले, अगर 2024 में नरेंद्र मोदी को नहीं हटाया गया तो वह डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र को ही खत्म कर देंगे, फिर तो चुनाव होंगे ही नहीं। ऐसा बयान सत्यपाल मलिक बीते कई बार दे चुके हैं। लगातार दोस्तों सत्यपाल मलिक आगाह कर रहे हैं, 24 के आम चुनाव में परिवर्तन काफ़ी अहम है, बदलाव होना ही चाहिए, नहीं तो फिर ये आखिरी चुनाव भी हो सकते हैं लोकसभा के, क्योंकि इसके बाद तो डेमोक्रेसी ही समाप्त कर दी जाएगी। सत्यपाल मलिक ने ये आशंका जाहिर की है। इसी के साथ एक और अपडेट आ रही है। खबर दोस्तों इंडिया गठबंधन से संबंधित है। सूत्रों से आई है खबर, उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन का सीट बंटवारा कुछ इस प्रकार हो सकता है। ये संभावित दोस्तों आंकड़े हैं। लगभग 60 सीटों पर समाजवादी पार्टी, अखिलेश यादव की पार्टी जो है वह चुनाव लड़ सकती है। 10 सीटें congress के हिस्से में जा सकती हैं और congress अपने उम्मीदवार उतार सकती है। वह लगभग 7 सीटों पर आरएलडी चुनाव लड़ सकती है। खास गौर करने वाली बात दोस्तों ये है, भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर आजाद को नगीना लोकसभा सीट दी जा सकती है इंडिया गठबंधन की तरफ से। ये अपडेट निकल के आई है। एक सीट चंद्रशेखर आजाद के खाते में जाती दिख रही है। आज की ये सभी लेटेस्ट न्यूज़ थी दोस्तों जो आप तक पहुंचाई है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आप तक बड़ी खबरें पहले पहुंचें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।